हे गाई नमस्कार आप लोगों का टाप 10 क्लास की प्यारे से यूटूब चैनल पर स्वागत है तो आज की लेक्चर में बात होने वाली एक अच्छा दस की बिग्यान की आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले अप परतनांग तथा प्रिकास की चाल से क्या संबंद है और दोस्तों आज की लेक्चर इतनी जबर जासत है न का आप यह का सकते हो कि सिरुड़ी मैं वादा करता हूं मैं गैरांटी के साथ कता हूं कि यदि आपने आज का वीड पर्षन पढ़ने वालों इस पूर्षन से नुमेरिकल 100% पूछेगा लिखवा लो अगर क्यूस्टन नहीं पूछा न तो आके मिल लेना दोस्तों पक्का 99% के साथ एक क्यूस्टन पोचना ही पोचना है तो चलिए लेक्चर के स्टार्ट करने से पहले जो दोस्तों लोग तो प्यारे भाई लोग जो प्यारे मित्तर लोग चैनल पर नहीं आएंगो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा उसाथ के साथ बिल आइकन को जरूर प्रेस किजिएगा जिससे नोटिफिकेशन आपको प्राफ्त होती रहे और दोस्तों वीडियो पसंद आता त दोस्तों के साथ उसे जरूर कीजिएगा उन सभी दोस्तों के पास ये वीडियो पहुंचाना आपका धर्म है और हम लोगों का एक प्रेकार का सपोर्ट करना होगा तो चलिए लेक्शर को स्टार्ट करते हैं सबसे पहली बात की अपवरतनांग क्या होता है तो अपवरतना जैसे हमनी क्या कहा कि एक तरफ ले लेते हैं वायू क्या ले लेते हैं वायू और एक तरफ ले लेते हैं निर्वात क्या ले लेते हैं यह देखेगा या तो माल लेते हैं एक तरफ वायू ले लेते हैं जिसको आप जानते हो एक तरफ नाम लेते जल एक रफली के रूप मे में से चल कर वायू में से चल कर वायू में से चल कर जल में प्रवेस करती है यह इधर से जाना चाहिए था पर यह अभिलम की और क्या हो जाती है ध्यान से समझेगा जब कोई और कोई प्रवेस करती है तो वह अविलम की और जुक जाती है में मुद्दा यह है कि वायू में प्रवेस की चाल विवन होती है और जल में प्रवेस की चाल विडू होता है तो इन दोनों का अनुपात माध्यम का क्या कहलाता अब पॉर्तनांक कहलाता है यानि कहने का मतलब है कि यदि कोई प्रकास किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेस कर रही है एक वाफिर से जब कोई प्रकास किरण एक माध्यम से चल कर दूसरे माध्यम में प्रव तो फिर से देखेगा जब कोई प्रेकास की रड़ जल में से चल कर काच में प्रवेस कर रही है तो यहां इसकी चाल वीवन होगी यहां चाल इसकी वीट होगी यहां चाल कुछ और होगी यहां चाल कुछ और होगी तो दोनों माध्यमों में प्रिकास की चालो का अनुपात अपवर्टनांक कहलाता है तो आईए दोस्तों ये चीज जरूर लिखते हैं लोग ये बाते यहां जरूर लिखी जानी चाहिए तो क्या हो जाएगा अब हम निकालेंगे वायू के सापेच किसी माध्यम का अपवर्टनान तो द्यान से समझेगा निर्वात में प्रकास की चाल तथा माध्यम में प्रकास की चाल का अनुपात ही का अनुपात ही माध्यम का अपरतनांक कहलाता है क्या कहलाता है माध्यम का अपरतनांक कहलाता है यह है दोस्तो माध्यम का क्या कहलाता है अपरतनांक कहलाता है यह जरूर समझेगा यानि मिरवात के सापेच तो किसी भी माध्यम में प्रेकास की चाल होगी वह क्या कहलाता है माध्यम का अपरतनांक कहलाता है तो अपरतनांक बराबर क्या होता है दोस्तो वो ध्यान से समझे अपवर्तनांक N बराबर होता है निर्वात में प्रकास की चाल किसमें निर्वात में प्रकास की चाल को हम लोग व्यक्त करते हैं किसे प्रकास की चाल SP की हो जाएगा निर्वात में प्रकास की चाल किसमें तो यह भी भी हो गया ठीक अब इसको हम लोग इस रूप में लेख सकते एन एक्वल टू सी बटे वी अर्थात वायू के सापेच किसी भी माध्यम का परदरांग जो होता है वो एन एक्वल टू सी अपान वी के क्या होता है बराबर होता है अब हम निकालते हैं जैसे मुझे चाह संप का परदरांग वॉयू के सापेच काच का परदरांग यॉकि की अपरदरांग का ओ इसका मलुघ हो तो नांख होता है तो वायू के साथ इसे काशा का अपरतनां क्या हो जाएगा सी किया और लुघ कि अलंग किया बड़ीजें दोस्तों चाल अबaga ठीक, उसके बाद हम क्या करते हैं दोस्तों, अब हम इस बार वायू के सापेच नहीं, किसका निकालेंगे, वायू के सापेच जो है जलका अपवर्थनांग निकालते हैं, क्या निकालते हैं, वायू के सापेच, वायू के सापेच, यदि मुझे जलका अपवर्थनांग निक डबलू वायू के सापेच जल का अपवरत नाम हो जाएगा निरवात में प्रेकास की चाल और माध्यम में प्रेकास की चाल तो माध्यम कौन है जल तो डबलू लगा दिए समी करण नंबर क्या हो गया दो हो गया अब हम क्या करते दो तो समी करण एक बटे समी करण क्या कर दे किस से भाग देते हैं तो मुझे जिसके साप्छ निकानला तो तो हम क्या कर रहे हैं, समी करण 2, क्या कर रहे हैं दोस्तो, समी करण 2 बटे समी करण 1, यह, समी करण 2 बटे समी करण 1 से, तो समी करण 2 क्या है, देखे, ANW है, ANW, फिर उसके बाद क्या है जानते हैं, ANG बराबर, ANW की value कितनी है C बटे VW फिर उसके बाद क्या है C बटे VG तो ये C से C cancel होगा G उपर पहुच जाएगा तो मिल जाएगा VG बटे VW अर्थात ANW बटे ANG जो है वो आपका क्या मिल जाएगा यहां से ध्यान से देखिएगा A A से आपका cancel हो जाएगा तो आपका यहां मिल जल के साथेच काच का अपरतनाग तो यहां ध्यान से देखिएगा दोस्तों इसे हम क्या कह सकते हैं ध्यान से अब देखिए VG बटे क्या आगे VW चलिए आगे हल करते हैं थोड़ा सा और बाते करते हैं गुदि देखिए क्या मिला है ANW बटे ANG ठीक बराबर क्या है VG क्या है vaisy यह का-च में प्रिकास की चल और VW मतलब जल में प्रिकास की चल तो यह किसके बराबर हुआ जैसे यह हम देखो निरवात में प्रिकास की चल और माद्यमों के चल तो यहां पर था निर्वात में प्रकास की चाल और जल कांच में प्रकास की चाल तो वायू के सापेच कांच का परतनाग हो रहा था जब वायू में प्रकास की चाल है और कांच में प्रकास की चाल है तो वायू के सापेच कांच हो रहा है तो वाई तो वही है पर जल बदल गया यहां क्या है यहां क्या है यहां क्या है काच है और यहां क्या है जल तो इसको तो हम लिख सकते हैं काच के सापेच जल का अपरतनाग काच के सापेच जल का अपरतनाग काच के सापेच जल का अपरतनाग इसे हम यह लिख सकते हैं तो द तोनों माध्यमों में जैसे किसी का भी निकालना हुआ एक किसा पेच दूसरे का दूसरे किसा पेच पहले का तो भही देखो दोनों माध्यमों में प्रिकास की चालों का अनुपाते ही अपरतनांक कर लाता है और प्रिकास की चालों परतनांक में यही संबंध होता है दोस्तो तो आप इसका एक screenshot लेज़ेगा फिर इसी में हम लोग चर्चा करने वाले हैं प्रेकास की उत्कमरियता तो आपने अगर screenshot इसका ले लिया होगा थो उधर चर्चा कर लेते हैं प्रेकास की उत्कमरियता क्या होती है कभी कभी exam में प्रशनी पूछा गया है कि प्रेकास की उत्कमरियता से आप क्या समझते हैं तो उत्कमरियता का मतलब होता है दोस्तों और यह लौट कर जानी वाली किरण हो गई। यदि हम इसी किरण को फिर से लौट आ दे अर्थात इसके सामने एक दरपर लगा दे हैं तो यही किरण लोड कर इधर आ जाएगी और यही जिस किरण इधर लोड जाएगी यानि कहने का मतलब है कि यदि इधर से प्रकास किरणे आपतित कराया जाए तो परावर्तित किरण यह हो जाती है और इधर से किरण आपतित कराया जाए तो परावर्तित किरण यह हो जाता ह अर्थात कहने का मतलब है कि जब हम आप इधर से प्रकास करने आपतित कराएंगे तो यह आपतित करण होगा और यह परावर्तित करण होगा और जब प्रकास को इधर से आपतित कराएंगे तो यह आपका आपतित करण हो जाएगा तो यह वाला एक परावरतन मंत करणीता कलाती है वैसे ही यहां पर भी हम समझेंगे उत्करणियता क्या होती है इसके लिए प्यारा सा एक चोटासामुननीherों बनाने वाले हैं उसी डाइगराम की मदस सारा प्रॉबलम स्माधान हो जाएगा यहत Curry कांच ए है क्या है तो चले कांच को थोड़ा सा वरिया से बना देते हैं लोग कि अब क्या होता है यह फिर क्यों फिर आर फिर एस प्रकास करती है ऐसे प्रकास करें प्रेश करें ऊपर क्या है और नीचे तो आप आपको पता है सघंळ में प्रकास करती है तो वह अभिलम की और जुकते हुए यह दूसरे प्रिश्ट्ट पर पहड़ेंगी क्या होगा दूस्तो जब यह दूसरे प्रिश्ट्ट पर पर यहां घणा कर देते हैं तो अब कांच से वायर में निकल रहा थी अभिलम इसे क्या हो जाएंगे दूरहट जाएंगे तो इस प्रेकार मिर्गत किरण हो जाता है यदि नाम देना चाहत ओ ए फिर बी और सी ठीक भी है ध्यान से समझेगा अब यहां से प्रेकास की उत्रक्रणियता को समझते हैं जब कोई प्रेकास किरण कांच के गुठके पर परती वायू से क्रेड़े इधर से आपतीत हो रही है तो वह प्रेकास करणियते जब आपकी इधर से आपती जया निर्गत किरण की बात कर लहां यह आपकी क्या आपकी क्या प्रिश्ट कर्णा निज समझाएं कि जब तक क्लियर नहीं हो जाखा और यह निर्गत सर्दृ कि एक भात ध्यान से कि कि यदी प्रिकास कीरण काच के पीट्यु परिष्ट से आपतित हो रही है यदि प्रिकास के prosecution track आरियस प्रिष्ट पर आपतित हों यानि यदि हम इसके सामने एक दरपड लगा दें यदि हम बात करें कि यदि प्रिकास किरणे आरियस प्रिष्ट पर आपतित हों ये आपतित हो रही है तो जो निर्गत किरण रहता है वह आपतित किरण की भात बेवहार करने लगता है और जो आपतित किरण रहता है वो परावरतित किरण की तरह क्या करने लगता है तो प्रेकास की इस घटना को उतकर्मियता नाम दी जाती है एक बार फिर से समझते हैं दोस्तों यदि प्रकास किरड़े PQ प्रिष्ट पे आपतित हो रही है तो निर्गत किरड़ आपका आरियस से होकर गुजरता है यानि यदि OA आपतित किरड़ है तो निर्गत किरड़ कौन होगा? बीसी होगा यदि आपतित किरड़ बीसी है तो आपतित किरड़ क्या होगा? OA होगा तो दोस्तों इस घटना को प्रिकास की उत्खणियता कहते हैं अब दूसरे सब्दों में अगर हम बात करें प्रिकास की उत्खणियता क्या होती है यदि प्रिकास किरड़े इधर से जा रह रही है तो प्रिकास के इस घटना को उत्करवनयता कहते हैं बात आपको समझवाई दोस्तों तो यह हम प्रिकास की उत्करवनयता को लिख सकते हैं अब यहां से हम समझते हैं जब देखेगा आपने पढ़ा ओगा यह आपतन कोड आई होता है और यह अपवर्तन कोड आई होता है तो जरी हएं आप बाते करते हैं कि जो क्या होता है जब आपका ध्यां से समझेंगे दूस्तों यह आपतन कोड आई है यानी जब प्रकास करनरण वाय से कांच में प्रेस कर रही क्या जब वाय आई TikTok कांच में जब प्रकास किरण वायू से कांच में प्रवेस कर रही है क्या कांच में प्रवेस कर रही हो कर रही है तब आपतन कोड आई तथा अपवरतन कोड आ रहे है तथा अपवरतन कोड क्या है आ रहे है तब स्नेल के नियम से अपवरतनांख हो जाएगा क्या हो जाएगा दूस्तों वाय से कांच में जा रहे हैं तो ए एन जी बराबर हो जाएगा साइन आई बटे साइन आर ठीक यह हो गए साइन आई बटे साइन आर समी कर नंबर क्या हो गया एक हो गया ठीक अब हम इधर बाते करते हैं इसको मूप कर लेते तो आपने का इसके ले लिया था इसको मूप कर लेते हैं और जब प्रकास के लिड़े जब प्रकास के लिड़े काच से वाई में जा रही है जब प्रकास के लिड़े काच से वाई में निकल रही है या वाई में जा रही है वायू में जा रही है तब के लिए तब आपतन कोड आर तथा अपवरतन कोड आई हो जाता है तथा अपवरतन कोड कोड हो जाता आई अपवरतन कोड आई है तब क्या हो जाएगा तब क्या हो जाएगा कांच से वायू में जा रहा है था कांच के सापेच वायू का अपवरतनाम होगा जीन ने वराबर क्या हो जाएगा साइन अब इस बार आपतन कोड कौन है आर है तो साइन आई के अस्तान पर दोस्तों क्या ह होगा और होगा और के अस्तान पे क्या होगा साइन आई समी करण नंबर क्या होगा है दो समी करण एक और दो क्या करते गुड़ा करते हैं समी करड़ा 1 गुड़े समी करड़ दो चलिए समी करड़1 क्या है ए event गभाबर क्या हो जाएगा साइन आई बटे कितना uais गुड़े क्या हो जाएगा इजर साइन आठेकटनवाइक कितना तो दिखिएगा साइन आठ से Sine R Cancelled Sine I Se Sine I Cancel हो जाएगा दोस्तों तो Ang गुड़े G&A बराबर उधर 1 आ गया वहने हमें इसको इधर की तरफ कर दें गुड़ा वाला इधर में चला जाएगा भागों हो जाएगा तो Ang बराबर आ जाएगा 1 बटे G&A तो यहां से दोस्तों यह निकलता है अर्थात वायू के सापेच कांच का अपरतनांग, जले के सापेच वायू का अपरतनांग, कांच के सापेच वायू के अपरतनांग के बराबर होता है इससे यह result निकलता है कि क्या वायू के सापेच काच का अपॉर्थनांग देखेगा काच का अपॉर्थनांग वायू के सापेच काच का अपॉर्थनांग यह काच है ना तो काच के सापेच वायू के अपॉर्थनांग के भ्युतकरम के बराबर होता है यह के बराबर होता है इससे यह रिजल्ट निकलता है कि वायू के सापेच है दी काच का परतनांक दो है तो काच का वायू के सापेच एक बटे दो हो जाएगा दोस्तों यह फार्मूला आपका most important है 99% आपके दिमाग में यह फार्मूला रहना चाहिए और इस फार्मूले पर इस फार्मूले पर इन दोनों फार्मूले पर भ्यास अगले lecture में हम लोग चरूर करेंगे और जबर जस्त आठ दस सवाल का lecture अगले अगली lecture आने वाली है जो कि सनी वार को आएगी और दोस्तों उस lecture को आप जादा से जादा प्यार दीजेगा और जादा से जादा उस lecture को share किजेगा और आई होप कि आज की lecture आपको जरूर पसंद आए होगी और साथ साथ में समझ में भी आई होगी अदि दोस्तों कहीं भी कोई डाउट रह गया होगा तो comment box में आप अपना comment जरूर कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को like किजेगा और दोस् दोस्तों जिस गोल को जिस टार्गेट को आपने बना के रखा उस टार्गेट को पाना है और चीनना है दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद जय भारत थेंक यू आल डेश्टूडेंट